नमस्कार जरहाट के खबरे में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम आपको उतारे की एवरेस्ट पर बुलंद किया प्यार का जंडा आज कल बड़ी संख्या में लोग अपने शादी को यादगार बनाने के लिए विचित्र तरी के अपनाते हैं और केलिपोनिया का ये जोड़ा इसी का उधारन है इस प्रेमें जोड़े लिए अपनी शादी को एक यादगार अनुब्लों बनाने के लिए माउंट एवरेस्ट पर पहुच कर शादी की केलिपोनिया के रहने वाले जैम्स सिसॉंग और एश्ले स्मीटर इन दोनों काफी चर्चा में है हाली में इन दोनों ने अपनी शादी को यादगार बनाने के लिए खास जगे का चैन किया वे खास जगे माउंट एवरेस्ट थी एवरेस्ट पर शादी रचाने के लिए खास तैयारिया की गई थी शादी की तस्वीरे क्लिक कराने के लिए एडवेंचरस वेडिन फोटोग्राफर चारलेटन चर्चिल को भी ये लोग साथ ले गए इस दोरान इन लोगों को करीब 14,000 फोट की चड़ाई चड़नी पड़ी जेम्स एशले और चारलेटन चर्चिल को यहाँ पहुचने में करीब 3 सब्ता का समय लगा इसके बाद प्रेमी यूगल नहीं हाँ पर शादी रचाई और बहुच शांदार तरीके से अपनी तस्वीरे क्लिक कर आई ऐसे में अंकिये तस्वीरे देखकर लोग हैरान हो गए जेम्स और एशले चाहते थी कि उनकी शादी पारम पर इक धंग से हट कर हो लोग उनकी देखकर हैरान हो और ये यादकार हो इसलिए ये प्लान किया गया ये प्लान करने में उनकी करीब एक साल लगया लेकिन वे अपने इस प्लान में सफल भी हुए पर वह उनके लिए तापमान एक चुनोदी थी जैमस और आइशले का कहना है कि वहाँ तापमान बेहट थंडा था वे दोनों खुद को गरम रखने की कोशिश कर रहे थे इसलिए गरम कपडों के अलावा गरम सूप, खाना और तरल पदार्दों का अधिक सेवन कर रहे थे नौ दमपति के लिए ही हुआ समय था जबकि अपने शरीर को गरम रखने के लिए ज़ादा से ज़ादा चल रहे थे महाँ उन्हें शादी करने, खाने पिने और पैकिंग करने में करीब एक घंटा तीस मिनिट का समय लगा और इस दोरान वहाँ पर बर्व से गिरा एवरेस बेहत खुच्सूरत लगा था